Hey guys, good evening. So आप लोग सभी कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स हम भी बढ़िया हैं। और बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई, उसकी वजह से हम सुबह नहा धो नहीं पाए और थोड़ी सी तबीयत भी ख़राब थी, गला वाला ख़राब हो रहा, तो हम नहा नहीं पाए। तो अब इवनिंग के टाइम हम नहा आए हैं क्योंकि खाना बनाना था ना, और सुबह में सासू माँ ने बनाया था। तो अभी अपना बाल कंघी कर रहे हैं और बाल बहुत ज़्यादा बेकार हो गया, तो अब सुबह ही वॉश करेंगे। और शाम के टाइम मैंने अपने बाल नहीं धोए, बस ऐसे ही नहा लिया है। और नहा धो के अपना आगे किचन में और और ये उड़द की दाल बनाई थी सासू माँ ने सुबह है, तो वही रखी हुई है। सुबह मैंने खाना नहीं बनाया क्योंकि हम बीमार थे, हम नहाए नहीं थे, तो सासू माँ ने खाना बना दिया, रेडी कर दिया। तो अभी फ़िलहाल मेरी सब्ज़ी रखी है, बस रोटियाँ बनाऊंगी, तो उसी के लिए आटा लगा दे रही हूँ। और सब लोग कम कम रोटियाँ खाएंगे। और क्या है, हमारे लिए टिक्की आएगी, तो हम टिक्की आएगी उसके बाद पिएंगे, वो हम टिक्की पिएंगे, हम खाना नहीं खाएंगे आज। तो जो पापा आपा है उनके लिए खाना बनाना बनाना है, तो हम रोटियां बना दे रहे हैं। और फ्रेंड्स हमारा सिलेंडर भी ख़त्म हो गया है, बस थोड़ा सा ही बचा है, देखते हैं और रोटी बन जाएंगी तो ठीक है, वरना तो हम देखें कुछ जुगाड़ करेंगे किस पे बनाते हैं। तो बने रहिएगा ब्लॉग पे आप लोग।
तो फ्रेंड्स हम आ गए किचन में से और अपने डुगू को जगा लेते हैं पहले। तो डुगू अभी सो रहा है, आप लोग देख रहे हो। और बेटा जो बच्चे होते हैं ना छोटे में कितने क्यूट लगते हैं, देखो अभी कैसा फेस करेगा। ये बोल रहा है कि मम्मी बोतल से दूध दे दो, क्योंकि बोतल में दूध पीता है ना, इसलिए। बेटा बेटा, ओ हाँ, ऐसे चिल्ला रहा है देखो डुगू, डुगू भाई ये जग रहा है, उल्लू बना रहा है सबको। <laughs> नहीं देखना। तो फ्रेंड्स डुगू जग रहा है और मुझ पे चिल्ला रहा, मुझ पे गुस्सा करने लगा एकदम से। मैंने जगाया उसको और उसको नींद से उठा रहे ना इसलिए।
और फ्रेंड्स ये हम पानी गरम किया था, मैंने बोला था मैं एक बाल्टी पानी एक्स्ट्रा रखती हूँ क्योंकि यहाँ लाइट नहीं रहती है उसकी वजह से। आजकल बहुत ज़्यादा लाइट कट रही है सर्दियों में, तो ये हमने पानी ढक के रख दिया है। अभी हम बर्तन साफ़ करेंगे खाना बनाने के बाद, उसके लिए है ये पानी। तो ये देखिएगा ये रहा हमारा किचन। तो आटा मड़ा हुआ रखा है, तो चलिए हम रोटी बनाते हैं। तो दाल तो गर्म हो गई हमारी गैस पे और हम आ गए यहाँ हीटर पर रोटी बनाने। अब अब क्या है, रात हो गई, तो अब मतलब अंधेरा सा हो गया, तो अब ऊपर छत पर नहीं जा पाएंगे, चूल्हा छत पर रखा हुआ है, वहाँ लाइट भी नहीं है, तो हीटर पर रोटियाँ बना दे रहे हैं। कम ही रोटियाँ बनाना है वैसे तो। और सासू माँ और डुग्गू बैठा हुआ था, डुग्गू बोल रहा था कि मम्मी मेरे लिए मैगी पास्ता बनाओ मिक्स करके, तो अभी उसके लिए वो भी बनाना है। तो यहाँ इस रूम में कम लाइट है, आप लोगों को दिख रहा होगा, एकदम क्लियर नहीं आ रहा होगा। फिर भी आप लोग के लिए ब्लॉग मतलब शूट कर रहे हैं, कितना मेहनत करते हैं आप लोग ही देख लीजिएगा। यहाँ माँ कैमरा घुमाते रहते हैं आप लोगों के लिए। तो हम डुग्गू को अभी उठा के लाए हैं। डुग्गू वैसे सो रहा था, मान नहीं रहा था, बोल रहा मुझे सोने दो, लेकिन इसको देखा था कैसे कर रहा था, मैं इसको जगा रही थी तो तो बच्चे ऐसे ही करते हैं, हम भी छोटे में शैतान होंगे इसकी तरह ही। तो हम भी पहले ऐसे ही करते थे, कोई सोता था उसको मतलब हम सोते में कोई उठा देता हमको तो हम भी उसमें मारते, मैं खुद खींच के मारती थी, लेकिन अब नहीं मारती, अब तो खुद उठ जाते बच्चों के चक्कर में। तो गाइस मेरी रोटियां बन गई हैं और हीटर पे बनाई कैसे, नीचे बैठ के मुझे तो रोटियां बनाना नहीं आ रही थी, पता नहीं फिर भी कैसे बना ली मैंने, बहुत टाइम लग गया, एक घंटा आराम से लग गया होगा रोटियां बनाने में। कुछ ज़्यादा रोटियां नहीं बनी फिर भी एक घंटा लग गया होगा। और हम लाए टिक्की, हम नहीं लाए, हस्बैंड लाए थे, तो हस्बैंड से मैंने टिक्की मंगा ली और मैं किचन में आ गई। तो ये देख रहे हो, ये पानी की मतलब थैली मैंने ऐसे पॉलीथीन फाड़ी थी तो पूरा पानी मतलब मतलब पूरा नहीं, कुछ पानी फैल गया नीचे, कुछ पार्ट पे ही फैल गया। तो आप लोग देख रहे हो। और ये है हमारा आलू वगैरह। तो हम यहाँ आए थे, टिक्की तो हम वहीं ले जाते डायरेक्ट मम्मी के पास, वहीं मम्मी भी खाएंगी। बट क्या हुआ था, हम बर्तन नहीं थे, बर्तन किचन में लेने आना पड़ा। तो देखिएगा हम बर्तन मतलब कुछ प्लेट और टिक्की भी प्लेट में ले गए और हम आ गए अपनी सासू माँ के पास। तो यहाँ अपना प्याज काट रहे हैं, तो प्याज इस टिक्की में डालेंगे क्योंकि टिक्की वाले ने आज बहुत कम डाली है और हम चार महीने बाद टिक्की पी रहे हैं। तो टिक्की हमारी साइड बोला जाता है और वैसे गोलगप्पे भी बोला जाता है, टिक्की ज़्यादातर बोला जाता है इसलिए हम टिक्की कहते हैं। तो ये देखिएगा ये आलू का भरता, इसमें ऐसा मतलब ये पानी और प्याज और जो आलू देता है ना टिक्की वाला, इसमें भरता है, तो वो डाल के गरम करके बहुत अच्छा लगता है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मैं बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रही, सच में बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिएगा हम बाट हो रहा है, हमारे यहाँ ऐसे बाट होता है, हम <clears throat> देसी है ना तो ऐसी बाट होता है। और वहाँ वीडियो क्वालिटी वहाँ मम्मी के यहाँ रूम में बैठी थी, वहाँ अच्छा नहीं आ रहा था, क्लियरिटी नहीं आ रही थी, तो आप लोगों को भी अच्छा नहीं लग रहा होगा देखने में, इसलिए मैं भाग गई अपने रूम में। तो अपने रूम में तो हम यहाँ आके खा रहे हैं डुग्गू और मैं, हस्बैंड तो खाते नहीं है, पी लेते हैं पर कभी कभी एक दो, बस ज़्यादा नहीं। तो ये देखिएगा, और डुग्गू को तो मैं इतना दे दे के परेशान हो गई, पाँच छः टिक्की तो मैं दे चुकी हूँ उसको शॉर्ट की, और जो यहाँ मेरे में भी से भी पी रहा है। तो ये देखिएगा हमारा मुंह हो गया लाल, बहुत बुरा हाल हो गया। टिक्की तो पी लेकिन जान निकल गई आज तो, <laughs> आंसू निकल निकल गया और मुंह लाल हो गया, इतना जल गई, बहुत ज़्यादा मुंह जल गया, ऐसी जान सी निकलती जा रही थी।
तो आप लोग खुद ही देख लीजिएगा। और पानी इतना पी लिया फिर भी मतलब मुंह ठंडा ही नहीं हो रहा था, बहुत ही गर्म, इतना छाला सा हो रहा है ना मेरे इसलिए। और तो ये देखिएगा हमने टिक्की वगैरह पी ली और अपना स्वेटर ला रहे हैं पहनने के लिए। अब बहुत देर हो गई, हमको भी सर्दी लगने लगी, तो अब हम स्वेटर पहनना है और बस थोड़ी देर स्वेटर पहनेंगे, अपना काम वाम करके और फिर उतार देंगे, सो जाएंगे हम। नाइट में तो वैसे भी पहन के नहीं सोते स्वेटर। तो ये डुग्गू के टॉयज टॉय तो डुग्गू अभी लेके आया था, आ, उसके नाना ने दिल मतलब नाना ने दिलवाया, ये रूठ गया था, मार्केट गए थे कि नाना मुझे यही चाहिए लड़कियों वाले खिलौने, तो लाया है। और देखिएगा मुझे बड़ी हंसी आ रही थी, मैंने पॉलीथीन बड़ी उल्टी तरीके से पकड़ ली थी, तो उल्टी तरीके से पकड़ ली थी तो सारे खिलौने नीचे ही गिरते जा रहे थे, आप लोग देख रहे थे, मुझे तो दिखा नहीं, लेकिन वीडियो एडिटिंग करते में मुझे समझ आया था। तो ये फ्लावर तो तो ये मतलब डुग्गू कुछ भी नहीं छोड़ता है, ये फ्लावर भी इधर उधर डाल देता है। तो सुबह सेट करके रख देती हूँ और अभी भी। और सर्दी के मौसम वो क्या बोलते हैं, लाइट नहीं रहती है सर्दी के मौसम में, तो रूम बहुत गंदा हो गया है, क्या है अंधेरा अंधेरा रहता है, स्टोर रूम में जा नहीं पा रहे और रूम भी इतना गंदा हो रहा है कि लेटे रहते हैं बिस्तर पे। तो हम सारा काम ख़त्म करके आ गए डुग्गू को पढ़ाने। तो डुग्गू पढ़ने का तो नाम ही नहीं लेता है क्योंकि वो होमवर्क नहीं करता है, बहुत शिकायत आ रही है। और हम डेली इसको कराते हैं, बोलता है तभी करेंगे जब जाएंगे, और जब टाइम हो जाता है तो कर नहीं पाता, फिर इसको ऐसे ही भेज रहे हैं हम दो दिन से। तो ये ट्यूशन का है, स्कूल का नहीं है, सॉरी। तो ये हम इसको होमवर्क करके और खिला पिला के तब सुला देंगे डुग्गू को, हम जल्दी सुला देते हैं आजकल। क्या है ये उदम करता है, हम लोगों को फ़ोन भी नहीं चलाने देता और वीडियो एडिटिंग भी नहीं कर पाते हम, इसलिए हम इसको जल्दी सुला देते हैं। तो फ्रेंड्स और बताइएगा आप लोग कैसे।